एक तरफ जहां भारतीय क्रिकेट टीम को साउथ अफ्रीका के हाथों लगातार मुकाबले हार कर शर्मिंदगी का एहसास करना पड़ा है, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान के कप्तान Babar Azam अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में एक के बाद एक रिकॉर्ड्स की झड़ी लगाते जा रहे हैं। बीते समय में विश्व क्रिकेट में Babar Azam ने अपनी बल्लेबाजी के दम पर पाकिस्तान के क्रिकेट को उठाने का काम किया है और साथ ही अपने खेल से सभी का ध्यान खींचने में कामयाब हुए हैं। बाबर के तारीफों के कसीदे विश्व के कई दिग्गज खिलाड़ी भी पढ़ चुके हैं और अब तो उन्होंने एक ऐसा कीर्तिमान अपने नाम कर लिया है जिसे आज तक क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर से लेकर रिकी पॉन्टिंग और modern day great Virat Kohli भी अपने करियर में हासिल करने में नाकाम रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में जानते हैं आखिर Babar Azam के नाम हुआ ऐसा कौन सा विश्व कीर्तिमान जिसे आज तक किसी ने भी अपने नाम नहीं किया था। दोस्तों, इन दिनों West Indies cricket team Pakistan के दौरे पर गई हुई है, जहां पर दोनों देशों के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज खत्म हो चुका है, जहां मेजबान टीम कैरिबियन टीम का सूपड़ा साफ करते हुए श्रृंखला को तीन जीरो से अपने नाम करने में कामयाब रही है। और दोस्तों, इसी बीच पाकिस्तान टीम के कप्तान Babar Azam ने इस सीरीज में एक नया रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। दरअसल बाबर लगातार नौ पारियों में पचास से ज्यादा का स्कोर लगाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बने हैं और ये वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम करके उन्होंने इतिहास रच दिया है। आपको बता दें, जहां पहले वनडे मुकाबले में पाकिस्तान के कप्तान ने एक सौ तीन रनों की शानदार पारी खेली थी, वहीं दूसरे मैच में भी बाबर ने जबरदस्त बल्लेबाजी करते हुए सतहत्तर रन बनाए थे और इसी के साथ पाकिस्तान के कप्तान ने एक नया विश्व कीर्तिमान अपने नाम किया। हालांकि लगातार नौ मुकाबलों में अविश्वसनीय बल्लेबाजी करने के बाद सीरीज के तीसरे मुकाबले में पहली बार बाबर के रन नहीं बने और वो आते ही सिर्फ एक रन पर पवेलियन लौट गए। लेकिन बाबर ने अपनी टीम को फ्रंट से लीड करते हुए तीनों मुकाबले अपने नाम किए। इसके अलावा इसी सीरीज में विराट कोहली का भी एक खास रिकॉर्ड तोड़कर अपने नाम किया है। आपको बता दें, अब Babar Azam बतौर कप्तान सबसे तेज हजार रन बनाने वाले बल्लेबाज भी बन चुके हैं। इससे पहले ये खास रिकॉर्ड विराट कोहली के नाम था। उन्होंने सत्रह पारियों में ये करिश्मा किया था, जबकि बाबर ने ये उपलब्धि मात्र तेरह पारियों में ही हासिल कर ली है। और देखा जाए तो विश्व क्रिकेट में Babar Azam ने अपनी बादशाहत कायम करनी शुरू कर दी है। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है, मौजूदा समय में विराट कोहली और Babar Azam में कौन बेहतर बल्लेबाज है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और क्रिकेट की जुड़ी सारी खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे YouTube channel Cricket In India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।